Hello friends, welcome back to our channel PanghalTechnology। और फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में हम E-Nomination से जुड़ी जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं, जो चेंजेस हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। E-Nomination काफ़ी आसान कर दिया है पीएफ डिपार्टमेंट ने और उससे जुड़े कुछ अपडेट्स भी पीएफ डिपार्टमेंट ने किए हैं। उन सारे अपडेट्स के बारे में हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने यूएएन पोर्टल पे जाना है और जैसे ही आप यूएएन पोर्टल पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको बड़े-बड़े अक्षरों में रेड कलर में एक नोटिफिकेशन दिखाई देगा जो पीएफ डिपार्टमेंट की तरफ से जो नोटिफिकेशन दिया गया है। और ये जो नोटिफिकेशन दिया गया है यहाँ पे, ये काफ़ी अच्छा नोटिफिकेशन है PF members के लिए, क्योंकि आप सबको पता है कि E-Nomination मैंडेटरी कर दिया था पीएफ डिपार्टमेंट ने। बट यहाँ पे अभी पीएफ डिपार्टमेंट में इसने कुछ चेंजेस करते हुए यहाँ पे कंफर्म किया है, बिल्कुल क्लियर किया है कि E-Nomination की कोई भी लास्ट डेट नहीं है। पहली बात तो E-Nomination आप कभी भी कर सकते हैं। E-Nomination अगर आप करेंगे तो इसमें आपका बेनिफिट है, इसलिए E-Nomination करना जरूरी है। दूसरा, जैसा कि पीएफ डिपार्टमेंट ने कुछ चेंजेस किए थे कि E-Nomination के बिना आप अपना जो एडवांस है उसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, उसके बारे में भी पीएफ डिपार्टमेंट ने यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया है। और जो ये नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे रेड कलर में दिख रहा है कि no last date for no last date is declared by EPFO for filing e nomination, उसी के आगे आप देखेंगे अभी एक लाइन और ऐड कर दी है पीएफ डिपार्टमेंट ने, e nomination is not mandatory for filing of advance claim. तो यानी कि यहाँ अगर आपको एडवांस पैसा निकालना है पीएफ से तो अभी उसके लिए E-Nomination मैंडेटरी नहीं है।